नमस्कार मित्रों एक बार पुने आपका अपने चैनल पर स्वागत है आज हम जो प्लान आपको देने जा रहे हैं ये बड़े प्लाट के लिए हैं अगर आपके पास खुली जमीन है गरामिन चेतर में आप गर बनाना चाते हैं आप बड़ा प्लोट है और कम एरिया कवर करन चाते हैं आपके लिए प्लान बहुती स्विदाजनक रहेगा जैसा कि आप सभी को पता है जब भी किसी ने घर का निर्मान होता है उस घर का निर्मान वास्तु नुरूप होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है बिना वास्तु कभी भी निर्मान नहीं कराना चाहिए जाने की चोड़ाई सेम है और लंबाई भी सेम है जब भी आप घर का निर्मान करें दिसा के अनुरूपी अपने घर को बनाना चाहिए इधर आपके पूरब दिसा आएगी इधर आपके पक्सिम दिसा बेक साइड में जो घर का एकदम पीछे का भाग होगा वो पक्सिम दक् बनाना है ध्यान पुर्फवेस्जिए का अगर आपका पूराना भी घर है इस प्लान को समझकर आप उसमें वास्तू सुदार कर सकते हैं मुक्य देखे हैं में दोर आपका मुक्य दोर अबेकिज सकते हैं घर कर दोर को घर में यहां पर आपका main door लगेगा जैसी आप अंदर enter करते हैं गेस्ट के बैढने के लिए drawing room यानि की yousef में आपके sofe लग जाएंगे यहां पर guest के बैढने के लिए आपके drawing room हो जाएगा कितना area है 10 x 11 यहां पर आपके कोई दरवाजा नहीं लगेगा आर्च लगा देना है जैसी अंदर एंटर करेंगे ये कौन सा इस्तान है ब्रमिस्तान जिसको घर का होल भी कहते हैं तो ये पूरे घर का अंदर का होल आ गया जहां पर आप डाइनिंग टेबल लगा सकते हैं 21 फिर 6 चिसकी चोड़ाई रहेगी और बच्चों के लिए चिल्डन यानि की बच्चों के लिए स्टडी रूम मिलेगा दस वाई ग्यारा का दो आपको विंडो दी गई है एक आपके पूरब दिसा में खुल रही है एक आपके नोर्थ दिसा में अगर बच्चा यतास्तान पर अपनी पढ़ाई करता है आपके बच्चों को और आपको बहुत प्रोब्लम्स लाइफ टाइम फेस करनी पड़ती है तो यह आपके बच्चों का कमरा है देखिए हर चीज का अपना एक महत्तो होता है बच्चे भी अगर सही डंक से सही जगह पर बेटकर पढ़ेंगे तभी वो अपनी पढ़ाई के क्यों है अगनी कोर्नर सुक्र का अस्तान है आठ भाई 14 फिट का बहुत बड़ा कीचन दिया गया है पीचे बेक साइड में विंडो और यहां पर दो विंडो दीगी यह बीच में आपकी चिमनी लग जाएगी यहां पर आपके बरतन वगेरा के लिए यूटिलिटी एरिया के टीक सामने प्रिवेस और आपको इदर ही रखना है और यहां पर आपकी पूजा आपकी पूजा इधर रहेगी और चार भाई साथ का पूजागर बनेगा ठीक है पीचे बेक साइड में उपर की तरफ एक आपको वेंडिलेशन विंडो दे दिनी है ताकि पूजा गर में जो भी धूप दीप आप करें उसका वेंटिलेशन प्रॉपर हो सकें उसके बाद में आप सामने प्रवेस करेंगे 12-14 बहुत बड़ा साइज रहता है 12-14 की बहुत बड़े अच्छे कमरे होते हैं तो बहुत बड़ा अच्छा कमरा आपको मिल रहा है डेक साइड में एक विं च्छेवाई आप दिय गई आयराम से आप बात टब लेट बात में लगा सकते च्छा पर तेकर है कॉमन बातरों आपको यहां पर दिय गया है च्छेबाई आठ का ठीक है और यहां पर यह आपका पीछे वेंटिलेशन विंडो दीगी है श्टेरकेस आपकी क्लोच कुवाईज रखी गई है और श्टेरकेस के लिए प्रोपर हमने एक रूम दे दिया है और बीच में इसके लिफ्ट का एरिया दे दिया है ताकि आप उपर अगर फर्ष्ट, सेकेंड, थर्ड फ्लोर बनाएं तो लिफ्ट का उप्सन आपको यतास्तान वास्तु नुरूप दिया गया है और वास्तु का पुरा प्रोपर ध्यार नका गया है जो भी रिक्वार्मेंट रहती है सारी फुल्फिल है वास्तु का ध्यार नक कर अपने आसपास के अच्छे वास्तु सास्तरी से नक्सा बनवाईए ताकि बविश्चे में आपको किसी भी तरह की वास्तो नुरूप को अगर आपका घर वास्तो नुरूप रहेगा तभी आपके लाइफ में अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी क्योंकि जिस भूमी पर आप निवास करते उस भूमी का पॉजिटिव होना और उसके निर्मान का पॉजिटिव होना बहुत ज़्यादा जरूरी है आज के लिए इतना ही जय हिन धन्यवाद